Hello everyone, I hope you all are doing well. और ट्वेल्थ के रिजल्ट आने के बाद में आप में से बहुत सारे लोगों की क्वेरीज थी कि सर हमें B.Sc food science और न्यूट्रिशन जो ये कोर्स है इसके ऊपर इन्फॉर्मेशन चाहिए। लाइक like, इस वीडियो में जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें रहेंगी हम सारी कवर करेंगे। इस कोर्स का ड्यूरेशन कितना है, एलिजिबिलिटी क्या है, क्या मैथ साइंस जो जिन लोगों ने मैथ साइड से किया है अपना ट्वेल्थ क्लास, क्या वो एडमिशन ले सकते हैं, क्योंकि आप में से इस क्वेश्चन के लिए भी बहुत सारे लोगों की क्वेरीज थी। उसके बाद में प्रैक्टिकल लेवल पर जाकर मैं आपको बताऊंगा कि रिक्रूटमेंट क्या है, कितनी वैकेंसीज आती हैं, अगर आप इस कोर्स को ऑप्ट करते हैं तो कैसा रहने वाला है। तो सारी चीज़ें सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। But before moving ahead in the video, let me tell you about the sponsor of this video. This video is sponsored by Unacademy. और Unacademy के ऊपर एक बैच शुरू हो रहा है। यहाँ पर जहाँ मैं वीडियो बना रहा हूँ काफ़ी ज़्यादा गर्मी है और आप लोग के लिए फिर भी वीडियो बना रहा हूँ तो लाइक ज़रूर कर देना। Unacademy के ऊपर IIT-JAM की जो लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं उन लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये बैच, Believers बैच है। बेसिकली 90 डेज का एक क्रैश कोर्स है। ये Mathematics, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोटेक्नोलॉजी में है। 11 अगस्त से शुरू हो रहा है। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाकर आप खुद को एनरोल कर सकते हैं और इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। और अगर आपको Unacademy के सब्सक्रिप्शन के ऊपर डिस्काउंट चाहिए तो आप मेरा कोड यूज़ कीजिए CHALKTALK10, आपको इंस्टेंटली 10% डिस्काउंट मिल जाएगा। और ज़्यादा ऑफर्स के लिए आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। चलिए शुरू करते हैं। अब सबसे पहला कि हमारा जो ये कोर्स है BSc food science and nutrition, इसमें आपके सबसे पहला कि ड्यूरेशन है कि तीन साल का ये एक फुल टाइम कोर्स है। ऐसा नहीं है कि आपने एडमिशन ले लिया और छोड़ दिया। कुछ कॉलेजेस ऐसा कर सकते हैं आपके, आप लोकल में जानने वाले होंगे आपके, तो कुछ कॉलेजेस में ऐसा हो सकता है कि एडमिशन लेके छोड़ दें। हालांकि तीन साल का कोर्स है और फुल टाइम का आपको क्लासेस करनी पड़ेंगी रेगुलर। उसके बाद में अगर मैं बात करूं एलिजिबिलिटी की, तो मिनिमम किसी भी कॉलेज में आप जाएंगे तो 55% जो है ट्वेल्थ क्लास में मांगते हैं। और आप जो है साइंस साइड से होनी चाहिए, साइंस में भी बेसिकली बायोलॉजी बैकग्राउंड से होंगे आप, या फिर आपने ट्वेल्थ क्लास में आपने होम साइंस ले रखी है तो भी आप एलिजिबल हैं। बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स का एक क्वेश्चन था कि क्या हमने मैं, आ, हमारा जो ट्वेल्थ क्लास है वो पीसीएम से है, मतलब Mathematics ली हुई है, तो क्या वो लोग इस कोर्स को ऑप्ट कर सकते हैं। तो जहाँ तक मुझे पता है कि प्राइवेट कॉलेजेस में मेरे बहुत सारे जानने वाले ऐसे थे, मैंने ग्रेजुएशन अपना माइक्रोबायोलॉजी से किया था, वो एकदम डीप में हो जाता है स्पेशलाइजेशन, मतलब कि B.Sc इन माइक्रोबायोलॉजी, बायो में भी माइक्रोबायोलॉजी। तो मेरे कुछ फ्रेंड्स ऐसे थे जो मेरी क्लास में थे और उन्होंने ट्वेल्थ क्लास जो था वो Mathematics से किया था।
और मेरे कुछ जूनियर ऐसे थे कि जिन्होंने अपना ट्वेल्थ क्लास जो था वो Mathematics से किया था, लेकिन तब भी वो फूड माइक्रो में पढ़ रहे थे। आ, मैं ये बात बता रहा हूँ आपको चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी मेरठ की। आ, जब मैं M.Sc में था वहाँ पर, अब तो मेरा पूरा हो गया M.Sc वगैरह, तो वहाँ पर जो थे मैथ वाले स्टूडेंट्स भी थे। तो एलिजिबिलिटी, जी हाँ, आप लोग मोस्ट ऑफ द जगह क्या होता है कि आप एलिजिबल होते हैं, चाहे आप किसी भी फील्ड से करके आए हैं ट्वेल्थ क्लास अपना, तो आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं, अपना करियर इसमें बना सकते हैं। और इंपॉर्टेंट चीज़ है अब ये है कि आप इसमें पढ़ेंगे क्या, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपको इसमें पढ़ना क्या है, आपका इंटरेस्ट इससे यहाँ पर पता चल जाएगा। तो <coughs> सॉरी, इतना ज़्यादा तो हम डीप में नहीं जाएंगे, लेकिन मैं आपको कुछ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में बताऊंगा यहाँ पर कि आप क्या क्या पढ़ेंगे। जैसे कि बेसिक Food Science पढ़ेंगे आप इसमें, ह्यूमन फिजियोलॉजी पूरा पढ़ेंगे, और जो बेसिक बेसिक चीज़ें होती हैं साइंस में ग्रेजुएशन में वो सारी आप पढ़ेंगे। उसके बाद में फूड कमोडिटीज़ वगैरह है, ह्यूमन न्यूट्रिशन है, काफ़ी डीप में पढ़ने वाले हैं आप इन सब चीज़ों को। उसके बाद में डाइट थेरेपी है, और जो है आपका बायोकेमिस्ट्री काफ़ी सही रहेगा, इसमें आपको वो भी पढ़ना पड़ेगा। तो ये कुछ बेसिक आइडिया दे रहा हूँ आपको कि ये चीज़ आपको इसमें पढ़नी पड़ेगी। पब्लिक हेल्थ पढ़ना पड़ेगा, फूड माइक्रोबायोलॉजी भी पढ़ना पड़ेगा, फूड न्यूट्रिशन वगैरह काफ़ी चीज़ें पढ़नी पड़ेगी। <coughs> सॉरी, मुझे काफ़ी ज़्यादा खांसी भी हो रही है, बट स्टिल मैं आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ। सबसे इंपॉर्टेंट जो बात है वो ये है कि रिक्रूटमेंट या फिर वैकेंसीज, इसमें पढ़ने के बाद में आप जो है जॉब के क्या मिलने वाली हैं आपको। तो जो रियलिटी है, अगर रियलिटी लेवल पर हम जाएं, अब चाहे ये पिछले दो साल से जो ये कोविड वगैरह का स्यापा चल रहा है, इसकी वजह से कम वैकेंसीज हों या I don't know कि पक्का प्रॉपर रीजन क्या है। लाइफ साइंसेज के फील्ड में एक Website है, यहाँ पर मैंने खोल के रखी हुई है, सरकारी रिजल्ट में भी आपको वहाँ से ना नज़र आ रही होगी, मैं इसका स्क्रीनशॉट दिखा दूंगा। मैं इस Website को पिछले दो साल से कंटिन्यूसली विजिट कर रहा हूँ और लाइफ साइंसेज स्टूडेंट्स के लिए यानी कि बायोलॉजी वालों के लिए कह सकता हूँ पक्की पक्की पचास वैकेंसीज भी नहीं आई हैं पिछले दो साल में। और स्टूडेंट्स कितने निकल रहे होंगे, हज़ारों लाखों स्टूडेंट्स हैं जो इस फील्ड से, लाइफ साइंसेज के फील्ड से जो हैं अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट करके आते हैं, B.Sc वगैरह करके आते हैं। तो जॉब की ये हालत है कि जॉब की बहुत ज़्यादा कम है, इस मतलब वैकेंसीज यहाँ हैं, स्टूडेंट्स इस लेवल के पास हो रहे हैं, ग्रेजुएट हो रहे हैं, तो वैकेंसीज तो बहुत ज़्यादा कम है। लेकिन हाँ, पिछले कुछ टाइम पे कुछ कुछ वैकेंसीज थी, जगह जगह निकलती हैं। प्राइवेट सेक्टर में अगर आप जॉब करने के लिए जाएंगे तो आपको पंद्रह से बीस हज़ार की जॉब मिलेगी काफ़ी स्ट्रगल करने के बाद में, और वो भी तब जब आपके कोई रेफरेंस होंगे या आपने बहुत ज़्यादा भाग दौड़ करी होगी। उस कंडीशन में भी बॉयज़ को जो है कम प्रीफर करते हैं लोग, क्योंकि बॉयज़ सैलरी ज़्यादा मांगते हैं और गर्ल्स कम सैलरी में थोड़ा लग जाती हैं। ये रियलिटी है, मैं किसी को गलत नहीं कह रहा, लेकिन ये रियलिटी है। मेरे साथ के कुछ स्टूडेंट्स थे जिन्होंने माइक्रो से किया था और वो उन्होंने की M.Sc भी पूरी हो गई, अभी तक उनको जॉब का कोई अता पता नहीं है। तो रियलिटी में अगर B.Sc लेवल पर आप जाओगे तो जॉब्स और वैकेंसीज काफ़ी ज़्यादा कम हैं और पे स्केल अगर आप प्राइवेट में जाओगे तो वो भी काफ़ी ज़्यादा कम है। तो गवर्नमेंट सेक्टर में देखो कुछ एग्जाम वगैरह होते हैं, एफएसएसआई वगैरह, वहाँ पर भी वो सिर्फ क्या है एक एलिजिबिलिटी एग्जाम है, वो भी आपको जॉब की गारंटी नहीं देते हैं। Food F S S I, F S I के जो एग्ज़ाम वगैरह होते हैं तो उनके बारे में भी कभी डिटेल में बात करेंगे। तो आपको, आपने बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे कि आपको दुनिया भर की कंपनीज बता देंगे कि ये ये रिक्रूटमेंट करती है, ये कंपनी जॉब देती है। जब आप प्रैक्टिकल लेवल पे जाओगे ऐसा कुछ आपको दिखेगा नहीं, कॉलेज वाले हाथ खड़े कर देते हैं कि भैया जॉब वॉब नहीं है, देख लो अपना जहाँ जिसका हो सके। तो <laughs> मैंने चीज़ें रियलाइज़ की हैं, इसीलिए देखो अगर आपका इंटरेस्ट है इस फील्ड में काफ़ी ज़्यादा है तो जॉब तो मिल जाएगी, ऐसा नहीं है कि जॉब नहीं मिलेगी। शुरू में थोड़ा स्ट्रगल करना पड़ेगा, रेफरेंसेस लगाने पड़ेंगे, और अगर मेरे जैसा कोई बंदा हो जिसका इस फील्ड से कोई लेना देना नहीं था, मेरी फैमिली में कोई भी नहीं था बायो साइंस फील्ड में, तो और ज़्यादा मुश्किलें थोड़ी बढ़ जाती हैं। जॉब तो मिल ही जाती है, वैसे आज तक आपने देखा होगा कि कोई भूखा मर रहा है, कोई इस तरह से कुछ ना कुछ ढंग का तो आप कर ही लोगे। कोर्स अच्छा है, इन्फॉर्मेटिव चीज़ें हैं, अगर इसको कोई ढंग से करना चाहे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ें हैं इसमें। और ठीक है, आगे जैसा रहेगा, कोई क्वेरीज रहेंगी आपकी, मैंने आपको बताया है कि आपका रिक्रूटमेंट का क्या हाल है, मैंने थोड़ा प्रैक्टिकल लेवल पे जाके आपको समझा दिया। और भी कोर्सेज हैं उनके ऊपर वीडियोस आपको मिल जाएंगे मेरे ऊपर आई बटन में या डिस्क्रिप्शन में काफ़ी सारे वीडियोस हैं। अगर आपको इससे बेहतर कोई और ऑप्शन चाहिए तो मैं आपको एक चीज़ रिकमेंड करूंगा कि आप मेडिकल लाइन में चले जाओ। मेडिकल लाइन में चाहे आप मेडिकल हो, पैरामेडिकल हो, किसी में चले जाओ, वहाँ पर जल्दी मिल जाते हैं जॉब्स। उनके बारे में भी काफ़ी वीडियोस हैं, वो भी सब आपको ऊपर आई बटन में, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक वगैरह मिल जाएंगे, जाकर देख सकते हैं। तो आज का वीडियो कैसा लगा लाइक ज़रूर कर देना, कमेंट करके बताना कोई क्वेश्चंस हो, मुझसे कनेक्ट कर सकते हैं आप Instagram पर या किसी दूसरे आ, किसी पर ही सोशल मीडिया पर, सब कुछ डिस्क्रिप्शन में है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.